नमस्कार, मैं MahaVastu certified trainer Acharya Shruti Gupta आज आपसे बात करूंगी कि आपके परिवार के सदस्यों में अगर मतभेद हैं तो उसकी एक वजह नॉर्थ-ईस्ट में रखे मल्टीपल गणेश जी भी हो सकते हैं। मेरी एक रिश्तेदार का मेरे पास कॉल आया, कहने लगी कि मेरे पति और मेरे ससुर के बीच में बिल्कुल भी नहीं बनती है। विचारों का इतना मतभेद मैंने पहले कहीं पर भी नहीं देखा और ना ही किसी के मुंह से सुना है। एक चीज़ पर दोनों कभी मानते ही नहीं हैं। क्या इसका भी इलाज MahaVastu में हो सकता है? मैंने कहा कि कोशिश करके देखते हैं। सबसे पहले नक्शे पर MahaVastu की टेक्निक के द्वारा मैंने 16 जोन्स मार्क किए और फिर मैंने नॉर्थ-ईस्ट के जोन को उसे दिखाते हुए पूछा कि यहाँ पर क्या एक से अधिक गणेश जी की प्रतिमा रखी हुई है। कहने लगी कि घर के अंदर तो नहीं, पर मेन डोर के बाहर 3 गणेश जी की मूर्तियाँ हैं। आप सबने तो गणेश जी के जन्म की कथा सुनी ही होगी कि कैसे माता पार्वती ने उन्हें अपना द्वारपाल बनाया और उनके और उनके पिता यानी शिव जी के बीच में कैसे लड़ाई हुई, युद्ध हुआ। ऐसा ही कुछ हमें अपने जीवन में भी देखने को मिलता है। बहुत प्रचलित है कि घर के द्वार के बाहर यानी मुख्य द्वार के बाहर गणेश जी की फ़ोटो कई सारे लोग लगाते हैं, कुछ प्रतिमाएं रखते हैं, पर क्या ये इतना महत्वपूर्ण है? अगर आपको अपने घर में अपने पति और पुत्र के बीच में लड़ाई करवानी है तो ज़रूर रख सकते हैं। भगवान का हमारे जीवन में एक मुख्य उद्देश्य होता है, एक मुख्य स्थान होता है। उन्हें सम्मानित पूजा घर में रखें, द्वारपाल ना बनाएं। मैंने भी उससे यही कहा और साथ में ये कहा कि वो तीनों मूर्तियां ही विसर्जित कर दे और 21 दिन के बाद मुझे बताना कि क्या रहा उनके परिवार में, उनके और पति और ससुर के बीच में। लगभग एक महीने के बाद उसका कॉल आया, कहने लगी कि चीज़ें काफ़ी हद तक सुधर गई हैं। अगर पहले 0% टॉलरेंस थी तो अब वो सुधार इतना हो गया है कि मुझे लगता है कि अब ये नॉर्मल फैमिली है, 90% प्रॉब्लम्स तो सॉल्व ही हो गई हैं। बस ऐसा ही कुछ होता है अगर आपके घर में नॉर्थ-ईस्ट में एक से ज़्यादा गणेश जी हों या गणेश जी की फ़ोटो या प्रतिमा आपने घर के मुख्य द्वार के बाहर रखी हो। आप अपने घर में भी चेक कर सकते हैं check my Vastu app download करके। घर के सेंटर में खड़े होकर नॉर्थ-ईस्ट की तरफ घूम जाइए अगर आपके घर में भी परिवार के सदस्यों के बीच में मतभेद हैं तो। आप अपने एक्सपीरियंसेस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा Mvtrainer dot net पर। अपने किसी भी नज़दीकी आचार्य से आप कनेक्ट कर सकते हैं अपनी प्रॉब्लम्स का समाधान पाने के लिए Mvtrainer dot net पर। धन्यवाद।
हर घर होगा।